हेले दोस्तों, आज हम Current Affairs 18 December 2019 का लिकर आएंगे हैं. आज का First Questions है UP बिधान सभा के सीद काली इन सत्र में कितने करोन का अनुपूरक बजट पेस किया गया है? Answer 4210 करोन Next Questions कौन से राज की बिधान सभा ने निसेध संसोधन बिधेयक 2019 पारित किया है? Answer आंदर पर्देश Next Questions भारती से नाके नए परमुक के रूप में किसे निक्त किया गया है? Answer Lieutenant General Manoj Mukund Narwana Next Questions भारती से नाके नए परमुक कब से अपना पदभार गरहा करेंगे? Answer 31 December से Next Questions नए सेना परमुक के पदभार गरहा करने के बाद कौन से नंबर के सेना परमुक बनेंगे? Answer 28 में सेना परमुक Next Questions किस देश के परधान मंत्री भारत की दो दिवसी यात्रा पर आ रहे हैं? Answer इन्टोनियो कोष्टा पूर्टगाल देश के Next Question Digital State Report 2019 में कौन सा राज सीर्स पर है? Answer 36 गड़ Next Questions 36 में अंतर राष्टी भू बैज्ञानिक कांग्रेस की मेजवानी कौन सा देश करेगा? Answer दिल्ली, इंडिया Next Question 36 में अंतर राष्टी भू बैज्ञानिक कांग्रेस सम्मेलन का आयोजन कब होगा? Answer 2 से 8 मार्च दोहजार पीस Next Questions नासा ने छुद्र ग्राह नमूना अस्थल का क्या नाम रखा है? Answer नाइट इंग्ल Next Question आल ही में कौन से मंतराले ने खनन को पढ़ावा देने के लिए विकास प्रकोष्ट अस्थापित करेगा? Answer कोईला मंतराले Next Question साओ दिवसी रोजगार कारकरम में कौन से राजक को पहले अस्थान पर चुना गया है? Answer पश्चिम बंगार Next Question हाल ही में भारत ने कौन से नंबर का विजय दिवस मनाया है? Answer इस देश के पूर्वे राष्ट पती को फांसी की सजा सुनाई गई है? Answer पाकिस्तान Next Question दच्छिन सुडान में भारती सांति सैनिकों के अच्छे काम के लिए किसने सम्मानित किया है? Answer United Nations Next Question भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल के एर लांच भूम अटेक का सफलता पूर्वक परिच्छ कहां से किया है? Answer पुरिशा चांदीपूर से Next Question ब्रह्मोस मिसाइल देने के लिए भारत ने किस देश के साथ अनुबंध किये है? Answer Philippines Next Question हाल ही में राष्टपती के सहमत के बाद कौन सा बिल अधिनियम बन गया है? Answer Recycling आफ सिप्स बिल दोहचार उन्यस Next Question Gender Gap Index 2019 में भारत किस अस्थान पर है? Answer 100 ब्रहमें अस्थान पर Next Question Gender Gap Index 2019 कौन सा देश पहले अस्थान पर है? Answer Iceland Next Question भारत और नेपाल के बीच हुए सैन अभ्यास का क्या नाम था? Answer Suri Kiran Next Question गाड़ियों पर पाष्ट टेग लगाने की अंतिम तारीख क्या कर दी गई है? Answer 15 January 2020 दोस्तों आज का प्रस्ण है राष्ट पती ने नागरिक्ता संसूधन बिल पर अपनी सहमत की स्तारीख को दी है? फिर से ध्यान से सुने आज का प्रस्ण है राष्ट पती ने नागरिक्ता संसूधन बिल पर अपनी सहमत की स्तारीख को दी है? इसका अंसर कमेंट बॉक्स में लिखें और आप लोग हमारा चैनल कैसा लगा इसके भी से में कमेंट बॉक्स में लिखें और सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों को सेयर करें